तो चलिए आज आपको मोदक बनाना सिखाते हैं, जो हम बंगाल में बनाते हैं मोदक। तो इसके अंदर हम जो स्टफिंग डाल रहे हैं वो है ये ये स्टफिंग है आ, मावा का, मावा जो हमने घर में बनाया है और उसमें चीनी डाला हुआ है। आप इसमें चाहे तो किसी भी तरह का स्टफिंग डाल सकते हैं। नमकीन स्टफिंग दाल से बनता है वो भी डाल सकते हैं, और नमकीन स्टफिंग के साथ आप चाहे तो कोकोनट और मावा के साथ और कोकोनट का स्टफिंग भी डाल सकते हैं। तो कैसे करना है वो मम्मी जी दिखा रही हैं, देखिए। तो मैं पहले आपको बताता हूँ ये कैसे बनाना है, मतलब ये जो चीज़ है, मतलब जो ये डो कैसे बनाना है। सिर्फ चावल का आटा और गर्म पानी को गूंदना है, फिर आपका बन जाएगा ये डो। फिर डो को थोड़ा सा पानी लेके इस तरह से गूंदिए और आपको डो में जो मिलेगा, डो से आपको छोटे छोटे पॉकेट बनाना है और पॉकेट के अंदर जैसे डम्पलिंग होता है, ये राइस डम्पलिंग्स है, मोदक की जैसा है। अगर आप चाहे तो मोदक का जो मोल्ड मिलता है वो आप खरीद सकते हैं। तो हम मोल्ड नहीं, ऐसे गोल गोल पका लेते हैं। उसके बाद पहले तो जब आप इसे बनाएं, डो को बनाएं, तब गर्म पानी में चावल का आटा को मिक्स करते रहना है और आपको मिक्स करते हुए हिलाते रहना है जब तक वो ठीक से बंध ना जाए। तो वो आप देख लेना है। फिर उसके बाद अपने डो को थोड़े से हाथ में लेना है, पानी लेना है, कोई तेल नहीं लेना है। फिर उसके अंदर आपको स्टफिंग डालना है। तो इधर स्टफिंग में सिर्फ मावा जा रहा है, मावा और चीनी का मिक्सचर है। तो आप चाहे तो मावा के अलावा और भी कुछ डाल सकते हैं। तो हम ये बनाते हैं जब मकर संक्रांति स्टार्ट होता है तब से बनना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि नया चावल आता है उसके बाद सभी स्टार्ट हो जाते हैं। तो अभी बन रहा है, देखिए इस तरह से फोल्ड करने के बाद इस तरह से आपको फोल्ड ऐसे अंदर स्टफ करना है और ऊपर वाला हिस्सा मोड़ के ऊपर लेके जाना है जब तक वो पूरा ही कवर ना हो जाए। फिर ऊपर वाला हिस्सा काट लेना है, रख देना है और इस तरह से चपटा कर लेना है। तो चपटा करने के बाद इस तरह से गोल गोल बन जाएगा। आप किसी भी शेप में ढाल सकते हैं जब तक। फिर इसे आप बॉयल कर सकते हैं या फिर स्टीम कर सकते हैं। तो ये मीठा होता है, आप चाहे तो नमकीन भी बना सकते हैं।
खड़ा मूंग दाल को आप कोई भी थोड़ा सा ड्राई सब्ज़ी बना के इसके अंदर डाल सकते हैं, आलू डाल सकते हैं, कुछ भी डाल सकते हैं। मोदक के अंदर हम मीठे मोदक में हमेशा ये डालते हैं और हम ये इसके अलावा आप चीनी, गुड़ और नारियल के गिरी से कुछ भी बना सकते हैं और इसके अंदर स्टफ़ कर सकते हैं। ये भी हो सकता है। इधर मम्मी जी ये बना रही हैं। अब बहुत ज़्यादा ठंड बढ़ गया है। आज है सत्रह तारीख, सत्रह जनवरी। बारिश नहीं हुई है। बहुत दिनों से ठंड बढ़ गया है और दो दिन से धूप भी नहीं आया है। आज है सत्रह जनवरी 2023। तो अभी रात को मम्मी जी ये बना रही हैं। कल गया है, दो दिन पहले गया है मकर संक्रांति। मकर संक्रांति के बाद ठंड थोड़ा कम तो हुआ है, बट फिर से धूप नहीं आया है, इसलिए ठंड ज़्यादा लग रहा है। तो आप भी मकर संक्रांति के बाद नए चावल से इसे बनाए हैं। ये नए चावल के आटे को जब चावल का आटा बन जाता है तब इससे बनाएँगे तो अच्छा बात है। तो मकर संक्रांति के बाद जब फ़सल काटा जाता है तब आप चावल का नया, चावल से नया चावल का आटा बनाइए। फिर चावल के आटे से बहुत सारी चीज़ें बनती है, वो सब चीज़ें भी बनाइए। तो ऐसे बनता है, मैं जूम इन करके बताता हूँ। देखिए नज़दीकी इस तरह से आपको एक पॉकेट बनाना है इस डो के अंदर। ये डो डो टूटेगा नहीं, क्योंकि आपको जब डो बनाते हैं, डो बनाने के वक्त आपको ख्याल रखना है कि डो बनाते वक्त आप लगातार मिक्स करते रहिए डो को गर्म पानी में चावल का आटा और कुछ नहीं डालना। तो डो को मिक्स जब करेंगे लगातार गर्म में, एक आप कोई भी हाथ में पकड़ते हुए कोई भी बेलना ले सकते हैं। बेलन लेके आपको एक लगातार आपको हिलाता जाना है गर्म पानी के अंदर, ताकि डो बन जाएगा। जब आप डो इतना ज़्यादा मिक्स करेंगे तो डो में एक थोड़ा सा लचीलापन आ जाएगा। तभी आप, क्योंकि डो बनाते वक्त वो नहीं टूटेगा और डो बनाने के वक्त उसके अंदर जब आप थोड़ा सा होल करेंगे और स्टफिंग डालेंगे तब भी वो नहीं टूटेगा। टूट सकता है जब आप पानी में उसे बॉयल करेंगे। फिर इसके बाद इसको हम केले के पत्ते में रखते हैं। इसके बाद आप क्या करना है, डो इसको आप बॉयल करना है जब तक ये खाने लायक ना हो जाए। आप अगर स्टीम भी करना चाहें स्टीम भी कर सकते हैं। तो ये हम इसे बॉयल करते हैं, एक बॉइलिंग वाटर में इसे डाल देते हैं। तो जब ये थोड़े थोड़े एक दो फटने लगे तब आपको पता चल जाएगा ये रेडी हो जाएगा। दस मिनट लगते हैं। उबाल आने के बाद आप इसे निकाल के ठंडा कर ले और खाएं।
तो हो जाने के बाद देखिए इस तरह से दिखेगा और डो इस तरह दिखता है। देखिए पतीले में चिप, चिपक गया है। इस तरह से जब आप गर्म पानी में डो को बनाएँगे तब गर्म पानी में इस तरह से अभी भी गर्म है थोड़ा तो गर्म पानी में जब डो को बनाएँगे इस तरह से दिखेगा। चिपकी सभी चिपक जाएगा। थोड़ा सा पानी भी रखिए ताकि हाथ में ना चिपके और हाथ से ठीक से डो को मसल के आपको लोई बनानी है, फिर लोई के अंदर स्टफिंग करना है।